Hello students, welcome to the class. Plant physiology unit हमने स्टार्ट की थी। Absorption of water के बारे में पढ़ेंगे। प्रीवियस लेक्चर में हमने इम्बाइबिशन के बारे में पढ़ा था, ठीक है। होप कि आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। एब्जॉर्ब कैसे होता है वाटर, अब इसके बारे में पढ़ेंगे। जैसे प्लांट्स हैं वो सॉइल में से वाटर को एब्जॉर्ब करते हैं, तो पूरे प्रोसेस को पढ़ेंगे कि कैसे कैसे होता है। देखो प्लांट जो होते हैं ना वो वाटर को एब्जॉर्ब करते हैं रूट्स की हेल्प से, है ना। और रूट में भी कौन सा पार्ट होता है जो कि एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है? Root hairs. अब रूट हेयर्स क्या होते हैं? देखो जो एपिडर्मल सेल्स होते हैं ना रूट के, जो एपिडर्मिस होती है बाहर की, उसके जो सेल्स होते हैं उन्हीं का एक्सटेंशन होता है वो, मतलब वही आगे एक्सटेंड कर जाते हैं। जैसे ये एपिडर्मल सेल है सपोज करो, तो इस सेल में से कैसे एक्सटेंशन होगा? जैसे ऐसे सेल में से हल्का सा एक्सटेंशन निकल के ये रूट हेयर निकल आया आगे की तरफ, ये हो गया रूट हेयर। तो एक्सटेंशन हो गया एपिडर्मल सेल का, ठीक है। थिन वॉल होती है इनकी और लार्ज सरफेस एरिया प्रोवाइड करते हैं वाटर को एब्जॉर्प्शन करने के लिए। देखो यहाँ पे वाटर कम एब्जॉर्ब हो पाता है, इसमें सरफेस एरिया कितना ज्यादा बढ़ गया, हर तरफ से यहाँ से यहाँ तक वाटर एब्जॉर्ब हो पाएगा। तो surface area for water absorption increase करते हैं ये रूट हेयर्स। और जैसे ही रूट हेयर्स ने वाटर को एब्जॉर्ब किया तो अब उसके आगे जो पूरे सेल इधर पूरे रूट्स में जाना है वाटर, ठीक है, तो वो कैसे जाएगा पूरे रूट में वाटर? दो pathway से जाएगा, एक होता है Apoplast, एक होता है Symplast. Apoplast, Symplast. Apoplast क्या होता है? देखो एक तरीका तो ये है कि वाटर जब रूट हेयर्स में से एब्जॉर्ब हो गया तो फिर वो रूट हेयर से जाइलम तक जाएगा। कैसे जाएगा? इंटरसेल्यूलर स्पेसेस, यानी कि जो बहुत सारे सेल्स होते हैं उनके बीच में जो स्पेसेस बचे होते हैं उनके थ्रू जाएगा, या फिर वॉल्स के बाहर बाहर से, जो दो सेल हैं उनके सेल वॉल्स हैं, सेल वॉल के बाहर बाहर से ही चला जाएगा, सेल के अंदर एंटर नहीं करेगा, इंटरसेल्यूलर स्पेसेस से जाएगा विदाउट क्रॉसिंग एनी मेम्ब्रेन और साइटोप्लाज्म। सेल के अंदर तो जाएगा ही नहीं, सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस नहीं करेगा, साइटोप्लाज्म को क्रॉस नहीं करेगा। और जब बाहर बाहर से जाएगा, फ्री जो इंटरसेल्यूलर स्पेसेस होते हैं वहां से जाएगा, तो कोई रेसिस्टेंस भी नहीं होगा उसके मूवमेंट के लिए, यानी कि कोई रुकावट ही नहीं होगी पानी के आगे के लिए, वो आगे ऐसे ही फ्लो करता चला जाएगा। लेकिन जैसे ही एंडोडर्मिस पे पहुंचेगा तो जो एंडोडर्मल सेल्स हैं, ठीक है, उनकी जो वॉल्स होती हैं ना, ठीक है, तो उसमें क्या होता है, कैस्पेरियन स्ट्रिप्स होती हैं। अब वो कैस्पेरियन स्ट्रिप्स होती हैं इम्परमिएबल, यानी कि उसमें से वाटर पास नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि वो सुबेरिन की बनी होती है और सुबेरिन होता है वैक्स लाइक मटेरियल, ठीक है। जाइलम तक तो चला गया वाटर, लेकिन आगे जाके एंडोडर्मिस जब आती है तो एंडोडर्मल सेल्स में कैस्पेरियन स्ट्रिप्स होती हैं जो कि सुबेराइन लाइक मटेरियल की, सुबेराइन, सुबेरिन मटेरियल की बनी होती है, जो कि वैक्स लाइक होता है और वो इम्परमिएबल होता है, वाटर उसको क्रॉस नहीं कर सकता।
तो यहाँ आके फिर क्या होगा, कोई नया pathway स्टार्ट होगा, वो होता है Symplast. यहाँ तक चला Apoplast, जिसमें कि जो Water था वो Root हेयर से लेके जाइलम तक इंटरसेल्यूलर स्पेसेस के थ्रू आता रहा। और ये जो मूवमेंट होता है Water का, ये होता है it occur through the mass flow. बहुत सारा Water एक साथ फ्लो करता रहता है ग्रेडियंट के ऊपर डिपेंड करके, है ना। अब जो Apoplast Water में, ओ सॉरी, Apoplast pathway में जो Water मूव कर रहा है, ये दो रीजन से कर रहा है। एक रीजन है Transpiration पुल। Transpiration पुल क्या होता है, जैसे लीफ सरफेस के ऊपर Transpiration हुआ, Transpiration होने का मतलब जो Water था वो वहां से इवेपोरेट हो गया। जब Water वहां से इवेपोरेट हो गया तो जो पीछे स्पेसेस बचे थे तो उस स्पेसेस में Water हो गया कम। जब Water हो गया कम उन सारे स्पेसेस में, तो एक टेंशन क्रिएट हो गई, एक नेगेटिव प्रेशर क्रिएट हो गया जाइलम के अंदर कि भैया वहां पे Water नहीं है, ठीक है। तो फिर क्या हुआ कि नीचे रूट्स में से और ज्यादा Water जो है एब्जॉर्ब हुआ और ऊपर की तरफ ट्रांसमिट हुआ। क्यों? क्योंकि ऊपर Water हो गया था कम। किसकी वजह से? Transpiration की वजह से। तो जब Transpiration की वजह से Water अपर सरफेस में कम होता है और उसकी वजह से एक टेंशन, एक नेगेटिव प्रेशर क्रिएट होता है कि नीचे से Water को और एब्जॉर्ब करना है और ऊपर की तरफ ट्रांसमिट करना है, तो इसको बोलते हैं Transpiration पुल। तो एक ये रीजन है Apoplast जो pathway में Water ऊपर की तरफ मूव करता चला जाता है, करता चला जाता है, ठीक है। इसी वजह से जो पूरा का पूरा Water कॉलम है वो एपोप्लास्टिक pathway में लिफ्ट अप हो जाता है, ठीक है। तो एक तो ये हो गया। सेकंड क्या रीजन है एपोप्लास्टिक pathway में Water कैसे मूव कर रहा है? एडहेशन कोहेशन फोर्सेस। देखो फोर्स ऑफ फोर्सेस मतलब कि अट्रैक्शन होता है, अट्रैक्टिव फोर्सेस होते हैं। जैसे कोहेशन अट्रैक्टिव फोर्स जो है ये एक Water मॉलिक्यूल और दूसरे Water मॉलिक्यूल के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है उसको बोला है कोहेशन। यानी कि ऊपर लीफ सरफेस में अगर एक Water मॉलिक्यूल है, ठीक है, तो वो नीचे के दूसरे Water मॉलिक्यूल से एक अट्रैक्शन, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से अट्रैक्टेड होगा और वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को हम कोहेशन बोलते हैं। तो दो Water मॉलिक्यूल के बीच में कोहेशन फोर्सेस होगा और जो एक Water मॉलिक्यूल है और जाइलम की लेयर है उन दोनों के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा वो होगा एडहेशन। तो कोहेशन और एडहेशन ये दोनों फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है जिसकी वजह से जो Water कॉलम है वो ब्रेक नहीं होता कभी भी। ऐसा नहीं होगा कि प्लांट में ऊपर के सरफेस की तरफ Water है और नीचे की सरफेस में जो है Water नहीं है, ऐसा कभी नहीं होगा। क्यों? क्योंकि Water कॉलम जो है अपर से लोअर सरफेस तक बिल्कुल कंटिन्यूअस रहता है, बीच में Water कॉलम ब्रेक नहीं होता। क्यों कंटिन्यूअस रहता है? क्योंकि एक Water मॉलिक्यूल दूसरे Water मॉलिक्यूल से अट्रैक्टेड रहता है बाय द फोर्स कोहेशन, और एक Water मॉलिक्यूल जाइलम की वॉल से अट्रैक्टेड रहता है बाय द फोर्स एडहेशन, ठीक है।
सेकंड कौन सा pathway है? सेकंड pathway है सिम्प्लास्टिक pathway. सिम्प्लास्टिक pathway जो होता है उसमें क्या होता है? इंटरकनेक्टेड प्रोटोप्लास्ट। ऐसा नहीं है कि Water जो है वो इंटरसेल्यूलर स्पेस से जा रहा है, नो, Water जो है वो सेल की मेम्ब्रेन को क्रॉस करता है, प्रोटोप्लास्ट के अंदर एंटर करता है, फिर उसको क्रॉस करता हुआ बाहर निकलता है, फिर दूसरे सेल के प्रोटोप्लास्ट में एंटर करता है। तो जो इंटरकनेक्टेड प्रोटोप्लास्ट होते हैं, मतलब एक सेल दूसरे सेल तीसरे सेल के प्रोटोप्लास्ट आपस में कनेक्टेड होते हैं और सेल के अंदर से Water मूव करता हुआ जाता है, उसको बोलते हैं सिम्प्लास्टिक pathway. देखो इसमें लिखा है ना, नेबरिंग सेल्स आर कनेक्टेड, आसपास के सेल्स एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं। कैसे? साइटोप्लाज्मिक स्ट्रैंड से, ठीक है, जो कि प्लाज्मोडेस्मेटा एक पोर होती है ना, उसके थ्रू कनेक्टेड होते हैं। मतलब एक सेल जो है दूसरे सेल से प्लाज्मोडेस्मेटा के थ्रू कनेक्टेड होता है, ठीक है, जो उनकी सेल वॉल में ऐसे करके यहाँ पे एक pathway फॉर्म कर लेता है, ऐसे यहाँ से दूसरे सेल में चला गया, ठीक है। जब सिम्प्लास्टिक मूवमेंट होता है तो Water कहाँ से मूव करता है? थ्रू द साइटोप्लाज्म। साइटोप्लाज्म से मूव करता है, सेल के अंदर से मूव कर रहा है, किसकी हेल्प से कर रहा है? प्लाज्मोडेस्मेटा की हेल्प से कर रहा है। और जो Water है उसका मूवमेंट थोड़ा सा स्लो होता है। जैसे Apoplast में तो फास्ट मूवमेंट था क्योंकि कोई रेसिस्टेंस ही नहीं था। सेल इंटरसेल्यूलर जो स्पेसेस होते हैं, जो दो सेल के बीच का खाली स्पेस होता है, उनके थ्रू पानी जो है वो फ्लो करता जा रहा था और करता जा रहा था। लेकिन जब दो सेल आपस में कनेक्टेड होते हैं प्रोटोप्लास्ट के थ्रू, प्लाज्मोडेस्मेटा के थ्रू उनके प्रोटोप्लाज्म कनेक्टेड होते हैं, यानी कि सिम्प्लास्ट का pathway होता है, तो उसमें Water का मूवमेंट हमेशा स्लो होता है क्योंकि Water को क्या करना होता है, सेल की मेम्ब्रेन को क्रॉस करना होता है, ठीक है। ज्यादातर जो Water फ्लो होता है इन द रूट्स वो किसकी हेल्प से होता है? Apoplast. ज्यादातर Water Apoplast की हेल्प से जाता है। क्यों? क्योंकि कॉर्टेक्स जो रीजन होता है ना, कॉर्टिकल सेल्स जो होते हैं, जो कॉर्टेक्स रीजन होता है रूट में, वहां पर क्या होता है ना कि सेल्स लूजली पैक्ड होते हैं, दूर दूर होते हैं सेल्स। जब सेल्स लूजली पैक्ड हैं तो उनके बीच में इंटरसेल्यूलर स्पेसेस होंगे तो Water इजीली फ्लो कर लेगा। इसीलिए Apoplast pathway होता है ज्यादातर रूट में, क्योंकि उस, उस टाइम पे Water मूवमेंट के लिए कोई रेसिस्टेंस नहीं होता। लेकिन जैसे ही एंडोडर्मिस आई तो वो एंडोडर्मिस जो होती है it is impervious to water, उसमें Water जो होता है वो पास नहीं कर पाता। क्यों? क्योंकि वहां पे सुबेराइज्ड मटेरियल की क्या होती हैं, कैस्पेरियन स्ट्रिप्स होती हैं। इसी वजह से जो Water मूवमेंट है वो वहां से आगे फिर ऐसे नहीं जा सकता Apoplast के थ्रू, वहां से आगे वो Symplast pathway लेता है, मतलब सेल की मेम्ब्रेन को क्रॉस करता है, सेल के अंदर जाता है और फिर सेल इंटरकनेक्टेड प्रोटोप्लास्ट के थ्रू होते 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 आगे तक Water फ्लो करता है। सो, इस फिगर से आपको इजीली समझ में आ जाएगा। देखो पर्पल कलर का क्या दिखा रखा है, एपोप्लास्टिक रूट, मतलब इसमें आप देखो किसी सेल को क्रॉस नहीं किया होगा, इधर से आए इधर से आए, देखो ये जो ये एक सेल था, ये एक सेल था, इनके बीच में से वॉल के थ्रू होता हुआ चला गया। ये देखो वॉल के थ्रू होता हुआ जाएगा, इंटरसेलुलर स्पेस के थ्रू होता जाएगा, पर किसी सेल को क्रॉस नहीं कर रहा है, किसी सेल के अंदर नहीं जा रहा है। कहाँ तक?
यहाँ तक ये आ गई लेयर आपकी एपिडर्मिस की पूरी पूरी, तो एंडोडर्मिस सॉरी, तो एंडोडर्मिस तक तो Apoplast आया, इसके आगे इसको Symplast होना पड़ता है, मतलब एक सेल के अंदर एंटर करना पड़ता है, ठीक है। और उसके क्यों, क्योंकि यहाँ से आगे क्रॉस नहीं कर पाएंगे क्योंकि एंडोडर्मिस में कैस्पेरियन स्ट्रिप्स हैं, ठीक है। तो उसके बाद ये सेल के अंदर एंटर करेगा और फिर जाइलम तक पहुंच जाएगा। तो Symplast में देखो स्टार्टिंग से ही ऐसा हो रहा है कि ये ब्लू कलर की लाइन Symplast की आ गई, स्टार्टिंग से ही ऐसा हो रहा है कि वो सेल को क्रॉस करते हुए जा रहा है। देखो एक सेल के बाद दूसरे सेल, दूसरे सेल के बाद तीसरे सेल। सो आप लोग को क्लियर हो गया होगा काफी हद तक डायग्राम की हेल्प से। क्या डिफरेंस होता है Apoplast Symplast में। देखो Apoplast में क्या होता है कि नॉन लिविंग पार्ट से जाता है Water, सेल वॉल से जाएगा, इंटरसेल्यूलर स्पेसेस से जाएगा। लेकिन Symplast में जो Water फ्लो करता है वो लिविंग पार्ट से फ्लो करता है। क्यों? प्रोटोप्लास्ट के थ्रू जाएगा, मतलब कनेक्टेड जो होंगे एक दूसरे से थ्रू द प्लाज्मोडेस्मेटा। Apoplast जो होगा उसमें क्या होता है, लिटिल रेसिस्टेंस, कोई रेसिस्टेंस है ही नहीं, Water फ्लो करता जा रहा है करता जा रहा है। लेकिन Symplast में क्या होगा, रेसिस्टेंस होगा। कैसे रेसिस्टेंस होगा? क्योंकि एंडोडर्मिस में जो होगा कैस्पेरियन स्ट्रिप्स आ जाएंगी, आ जाएंगी, sorry some resistance occur in the movement of water through the symplast. Symplast में कहीं कहीं रेसिस्टेंस होता है क्योंकि आखिर तो उसको एक सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस करते हुए सेल के थ्रू पास होके जाना है ना, तो थोड़ा सा रेसिस्टेंस रहता है। तो इसी रेसिस्टेंस की वजह से Symplast जो है वो थोड़ा सा स्लो होता है और Apoplast जो है वो थोड़ा सा फास्टर pathway है। तो अब जो Apoplast है उसकी, उसमें क्या होता है कि जो रूट है उसकी मेटाबॉलिक स्टेट जो है वो बिल्कुल भी pathway को इफेक्ट नहीं करती, लेकिन Symplast में जो रूट की मेटाबॉलिक स्टेट है वो pathway को इफेक्ट करती है। किसी किसी प्लांट्स में ऐसा होता है कि कुछ एडिशनल स्ट्रक्चर होते हैं जो कि Water को absorption में हेल्प करते हैं। कौन से होते हैं वो स्ट्रक्चर्स? जैसे कि माइकोराइजा। अब माइकोराइजा क्या है? ये एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन है। किसके बीच में होता है ये? फंगस के बीच में होता है और जो यंग रूट्स होती हैं प्लांट्स की उनके बीच में होता है। अब जो फंजाई है उसके जो हाइफे होते हैं वो हाइफे एक्सटेंसिव नेटवर्क फॉर्म करते हैं। वो नेटवर्क क्या करता है? Surface area for absorption increase करता है, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट Water absorption का हो सक आपको आई होप कि इजीली क्लियर हो गया होगा। So we will meet soon in the next class. Stay tuned with Concepts and Notes Academy by Ayushi. Next class में Plant Physiology का next lecture पढ़ेंगे। Thank you.